आज की सबसे बड़ी खबर दिल्ली से आ रही है, जहां आम आदमी पार्टी के विधायक आतिशी मार्लेना दिल्ली की नई मुख्यमंत्री बनने जा रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आम आदमी पार्टी के विधायक दल की बैठक में आतिशी के नाम का प्रस्ताव रखा, जिसे सर्वसम्मति से स्वीकार किया गया। पार्टी के वरिष्ठ नेता गोपाल राय ने मीडिया को जानकारी देते हुए कहा कि यह फैसला विषम परिस्थितियों में लिया गया है। उन्होंने केजरीवाल पर लगे आरोपों का जिक्र करते हुए कहा कि केजरीवाल की ईमानदारी पर कीचड़ उछाला गया है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने जेल से जनहित में सरकार चलाई। अब जेल से बाहर आने के बाद उन्होंने इस्तीफा देने का फैसला किया। आज शाम 4:30 बजे अरविंद केजरीवाल उपराज्यपाल विनय सक्सेना को अपना इस्तीफा सौंपेंगे। इसके बाद इसी हफ्ते नई मुख्यमंत्री आतिशी और उनके कैबिनेट का शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किया जाएगा। दिल्ली विधानसभा का विशेष सत्र 26 और 27 सितंबर को बुलाया गया है, जिसमें नई सरकार की कार्यवाही शुरू होगी। गौरतलब है कि अरविंद केजरीवाल ने 15 सितंबर को मुख्यमंत्री पद छोड़ने की घोषणा की थी। सुप्रीम कोर्ट से शराब नीति केस में जमानत मिलने के बाद केजरीवाल ने कहा था कि अब जनता तय करेगी कि वह ईमानदार है या बेईमान। उन्होंने आगे कहा कि यदि जनता ने फिर से उन्हें विधानसभा चुनाव में जिताया तो वे दोबारा मुख्यमंत्री पद संभालेंगे। आतिशी मार्लेना को दिल्ली का मुख्यमंत्री चुने जाने के पीछे कई कारण हैं। वह केजरीवाल और सिसोदिया की सबसे करीबी और भरोसेमंद नेता मानी जाती है। जब सिसोदिया जेल गए थे तब शिक्षा समेत छह महत्वपूर्ण मंत्रालयों की जिम्मेदारी उन्हें दी गई थी। 2013 के विधानसभा चुनाव में पार्टी के घोषणा पत्र तैयार करने वाली कमेटी में भी वह शामिल थी। इसके साथ ही स्वाति मालीवाल मामले के बाद पार्टी के लिए एक महिला मुख्यमंत्री को सामने लाना एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है, जो पार्टी के लिए एक प्रभावी डैमेज कंट्रोल रणनीति भी हो सकती है। अब यह देखना दिलचस्प होगा कि आतिशी मार्लेना दिल्ली की नई मुख्यमंत्री के रूप में किस तरह से अपने दायित्वों का निर्वहन करती है और दिल्ली की जनता के लिए क्या नई पहल लेकर आती है।